महाराष्ट्र पहुंची राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में आदित्य ठाकरे भी शिरकत कर सकते हैं और ये बड़ी खबर होगी क्योंकि ये तो माना ही जा रहा है कि पूरी तरह से शिवसेना उद्धव गुट राहुल गांधी का सपोर्ट कर रहा है। बड़ी बात यह है कि क्या खुद उद्धव ठाकरे या आदित्य ठाकरे यात्रा में राहुल गांधी के साथ चलते हुए दिखाई देंगे और ये बहुत ही महत्वपूर्ण नजारा होगा दोनों के लिहाज से, उद्धव की ताकत बढ़ाने के लिए, राहुल की ताकत बढ़ाने के लिए। और ये भी ऑफिशियली सामने आ जाएगा कि कांग्रेस और उद्धव गुट जो है वो अब साथ साथ चल रहे हैं। उद्धव ठाकरे पहले ही स्पष्ट कर चुके हैं कि राहुल का ये जो प्रयास है ये अच्छा प्रयास है और वो एक तरीके से अपना समर्थन देते दिखाई दे रहे हैं। उनकी पार्टी के कई पदाधिकारी यात्रा में दिखाई देंगे। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के नेतृत्व में चल रही भारत जोड़ो यात्रा सोमवार रात महाराष्ट्र में प्रवेश कर गई। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा तेलंगाना से महाराष्ट्र के नांदेड़ पहुंची है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी पार्टी नेताओं और कार्यकर्ताओं के साथ आगे बढ़ते दिखाई दिए। इस बीच उम्मीद जताई जा रही है कि उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाली शिवसेना के नेता और पूर्व मंत्री आदित्य ठाकरे भी राहुल के साथ इस यात्रा का हिस्सा बन सकते हैं। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी देर रात नांदेड़ जिले के देगलूर पहुंचे। यहां महाराष्ट्र प्रदेश कांग्रेस कमेटी ने राहुल गांधी और भारत जोड़ो यात्रा का देगलूर के कला मंदिर में छत्रपति शिवाजी महाराज की प्रतिमा के पास स्वागत किया। राहुल गांधी ने कहा कि हमने भारत जोड़ो यात्रा कन्याकुमारी से शुरू की थी और ये श्रीनगर में जाकर रुकेगी। इससे पहले ये यात्रा नहीं रुकेगी, चाहे कुछ भी हो जाए। पहले पीएम शिकायत करते थे कि गैस सिलेंडर चार सौ रुपए का हो गया, लेकिन आज वो इसके दाम को लेकर शिकायत नहीं करते हैं। महंगाई के मुद्दे को पुरजोर तरीके से उठाया गया है। अब लगातार उद्धव ठाकरे गुट भी प्रधानमंत्री मोदी, एकनाथ शिंदे, देवेंद्र फडणवीस पर हमलावर है। एक के बाद एक कई बयान आते हैं, लिहाजा दोनों का मकसद एक ही दिखाई देता है, बीजेपी के खिलाफ दोनों ही गुट दिखाई देते हैं। तो निश्चित तौर पर इस यात्रा में उद्धव ठाकरे, राहुल गांधी या आदित्य ठाकरे, राहुल गांधी साथ में जुड़ते हैं तो ये मकसद बड़ा हो जाता है। मराठवाड़ा क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं आदित्य ठाकरे इस वक्त। शिवसेना नेता सचिन अहीर ने पत्रकारों से बातचीत करते हुए कहा कि उद्धव ठाकरे के वंशज इन दिनों मराठवाड़ा का भ्रमण कर रहे हैं और भारत जोड़ो यात्रा इसी इलाके से गुजरेगी। अहीर ने कहा, आदित्य ठाकरे की यात्रा में शामिल होने की संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता। उन्होंने आगे कहा, पार्टी अध्यक्ष से चर्चा के बाद फैसला लिया जाएगा। संयोग से आदित्य भी मराठवाड़ा क्षेत्र का दौरा कर रहे हैं। ये देखने की भी कोशिश की जा रही है कि क्या ये यात्रा आदित्य की रैली के साथ मेल खा सकती है। अहीर ने आगे कहा कि भारत जोड़ो यात्रा के पीछे का विचार सभी एक, सभी को एक साथ लाना है और जाने अनजाने समाज के हर वर्ग के लोग इसका समर्थन कर रहे हैं। अगर वो महाराष्ट्र आ रहे हैं तो इसका स्वागत किया जाना चाहिए। अहीर महाराष्ट्र विधान परिषद के सदस्य और उद्धव ठाकरे के धड़े वाली शिवसेना के प्रवक्ता भी हैं, इसलिए उन्होंने जो कहा है वो बड़ा महत्वपूर्ण है कि इस बात से या इस संभावना से इनकार नहीं किया जा सकता है कि आदित्य ठाकरे भी यात्रा में शामिल हो सकते हैं, लेकिन इसका इसका स्वरूप क्या होगा।
और निश्चित तौर पर आदित्य ठाकरे जब यात्रा में शामिल होंगे तो इससे दोनों को ही ताकत मिलेगी, राहुल गांधी की यात्रा को भी ताकत मिलेगी और उद्धव ठाकरे गुट को भी ताकत मिलेगी, जो फिलहाल अलग थलग पड़े दिखाई दे रहा है। इस पर कांग्रेस का क्या रुख होता है? कांग्रेस ने तो पहले ही कह दिया है कि तमाम विपक्षी दलों का स्वागत है, शरद पवार, उद्धव ठाकरे सभी को साथ में लाने, और सिर्फ इन्हीं को नहीं, जो भी विपक्षी दल के नेता साथ में राहुल के चलना चाहते हैं उन्हें कोई दिक्कत नहीं है इसमें, बल्कि ये यात्रा का मकसद है कि सभी विपक्षी दल और समान विचारधारा के दल साथ में आए। तो ये तो स्पष्ट है कि आदित्य ठाकरे के आने पर रा, राहुल गांधी या कांग्रेस की तरफ से कोई रोक नहीं, वो तो चाहते हैं। महत्वपूर्ण सवाल ये है, शिवसेना उद्धव ठाकरे गुट क्या खुलकर कांग्रेस के साथ में जाकर खड़े होंगे? क्योंकि बीएमसी के चुनाव भी होने हैं, बीएमसी के चुनाव में बहुत मुमकिन है कि कांग्रेस और उद्धव ठाकरे गुट अलग अलग चुनाव लड़ते दिखाई दें, तो कुछ सियासी समीकरण भी है। लेकिन यात्रा को गैर राजनीतिक शुरुआत से बताया गया है, एक मकसद से आगे बढ़ रही है, महंगाई, भ्रष्टाचार, नफरत के खिलाफ ये यात्रा आगे निकाली जा रही है, बीजेपी पर लगातार हमलावर हैं राहुल गांधी, और यही कुछ मकसद उद्धव ठाकरे का दिखाई दे रहा है। उद्धव ठाकरे ने अभी यात्रा में शामिल होने की पुष्टि फिलहाल नहीं की है। शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे और पूर्व मंत्री आदित्य ठाकरे ने अभी तक राहुल गांधी की यात्रा में शामिल होने के कार्यक्रम की पुष्टि नहीं की है। हालांकि दोनों के राहुल गांधी की यात्रा में शामिल होने की संभावना है। बहरहाल शिवसेना के उद्धव बाला साहब ठाकरे धड़े से अरविंद सावंत और मनीषा कायंडे यात्रा में शामिल होंगे। भारत जोड़ो यात्रा में महाराष्ट्र के दिग्गज नेता नाना पटोले, बाला साहेब थोरात, भाई जगताप, अशोक चव्हाण समेत कई नेता शामिल होंगे। शरद पवार भी इस यात्रा में शामिल हो सकते हैं। कांग्रेस ने एनसीपी अध्यक्ष पवार को भी यात्रा में भाग लेने के लिए आमंत्रित किया था। शरद पवार ने इस आमंत्रण को स्वीकार भी किया था। हालांकि यात्रा में शामिल होना उनके स्वास्थ्य पर निर्भर करता है, क्योंकि हाल ही में बुखार के बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। इस बारे में कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक चव्हाण ने कहा कि भारत जोड़ो यात्रा में राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के प्रमुख शरद पवार की भागीदारी उनकी स्वास्थ्य स्थिति पर निर्भर करेगी। चव्हाण ने कहा कि शरद पवार के कार्यक्रमों में बदलाव होता दिख रहा है। अशोक चव्हाण ने कहा कि मुझे पता चला है कि वो दस नवंबर को यात्रा में शामिल हो सकते हैं, लेकिन ये उनके स्वास्थ्य पर निर्भर करेगा। तेलंगाना में राहुल गांधी ने कहा था, पार्टी सत्ता में आई तो तेलंगाना में किसानों के कर्ज माफ होंगे। किसानों का मुद्दा महाराष्ट्र में भी बहुत बड़ा मुद्दा है। किसानों के मुद्दों को लगातार उठा रहे हैं राहुल गांधी और बहुत मुमकिन है कि महाराष्ट्र में किसानों का मुद्दा उठाते हुए आपको राहुल गांधी पुरजोर तरीके से दिखाई दें। किसानों की बात करते हुए उद्धव ठाकरे दिखाई दें। मकसद एक जैसा दिखाई दे रहा है, तो बहुत मुमकिन है कि कई मौकों पर उद्धव ठाकरे राहुल गांधी साथ साथ में दिखाई दें। कितना खुलकर यात्रा में साथ में आते हैं, इसका सभी को इंतजार है। भारत जोड़ो यात्रा का नेतृत्व कर रहे कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने सोमवार को कहा कि अगर उनकी पार्टी अगले चुनाव में सत्ता में आती है तो तेलंगाना में कृषि ऋण माफ किए जाएंगे। महाराष्ट्र में प्रवेश करने से पहले तेलंगाना के जुक्कल निर्वाचन क्षेत्र में एक जनसभा को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि तेलंगाना में अस्पतालों का निजीकरण किया जा रहा है और शिक्षा प्रणाली को नष्ट किया जा रहा है। राहुल गांधी ने कहा, किसानों को समर्थन मूल्य नहीं मिल रहा है, किसानों को नहीं लगता कि खेती एक लाभदायक काम है। यूपीए सरकार ने सत्तर हजार करोड़ रुपए के कृषि ऋण माफ किए। उन्होंने कहा, वो वादा करते हैं कि जब उनकी पार्टी सत्ता में आएगी तो किसानों का कर्ज माफ किया जाएगा।
अब यात्रा बहुत लंबी है, यात्रा का ये बहुत महत्वपूर्ण पड़ाव माना जा रहा है। दक्षिण भारत की अभी तक की यात्रा संपूर्ण हुई है एक तरीके से, और उत्तर भारत दक्षिण भारत को जोड़ने वाले महाराष्ट्र में अब ये यात्रा पहुंच गई है। महाराष्ट्र में सियासी सरगर्मियां लगातार तेज बढ़ रही हैं। कांग्रेस को अपनी ज़मीन को मजबूत करना है। उद्धव ठाकरे, शरद पवार भी खुद को मजबूत करने में लगे हुए हैं। आगामी बीएमसी चुनाव भी है, फिर इसके बाद में विधानसभा चुनाव भी है। निश्चित तौर पर महाराष्ट्र में भारत जोड़ो यात्रा बहुत महत्वपूर्ण रहने वाली है। कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा सात सितंबर को कन्याकुमारी से शुरू हुई थी। कुल 3570 किलोमीटर की यात्रा में इसे अभी 2355 किलोमीटर की दूरी अभी तय करना बाकी है। ये यात्रा अगले साल कश्मीर में ख़त्म होगी और अगले साल की शुरुआत में ही खत्म होगी। कांग्रेस का दावा है कि ये भारत के इतिहास में किसी भी भारतीय राजनेता की सबसे लंबी पदयात्रा होगी। भारत जोड़ो यात्रा में राहुल गांधी को ज़बरदस्त समर्थन अभी तक मिला है। अब देखना होगा महाराष्ट्र महाराष्ट्र में एंट्री भी बहुत धमाकेदार रही है उनकी। यात्रा को देश भर के विभिन्न राजनीतिक दलों और सामाजिक संगठनों का समर्थन भी मिल रहा है। समर्थन दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है। अब देखना होगा कि उद्धव ठाकरे, शरद पवार जो वैसे बातें करते हुए या कई मौक़ों पर इस यात्रा की तारीफ कर चुके हैं, फ़ायदेमंद बता चुके हैं कांग्रेस के लिए, वो खुलकर कितना यात्रा के साथ में आते हैं, इसका सभी को इंतजार है। लेकिन ये बहुत मुमकिन माना जा रहा है कि आदित्य ठाकरे राहुल गांधी के साथ चलते हुए जल्द दिखाई दे सकते हैं।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।